Hello friends and welcome to my channel tech one spot. कैसे हैं आप सब? तो गाइस आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं how to create your own Windows system shortcut. Yes, आपने हम सही सुना, कैसे हम विंडोज़ पे अपने खुद के shortcut क्रिएट करेंगे, आज इस वीडियो में हम वो देखने वाले हैं। आप सबको पता होगा कि बेसिकली बहुत सारे shortcuts हैं जो विंडो हमें इनबिल्ट प्रोवाइड करता है, जैसे कि विंडो ई, इससे हम दिस computer को ओपन कर सकते हैं अगर आप Windows 10 में हो। अगर आप Windows 7 यूज़ कर रहे हो तो आपका माई computer ओपन हो जाएगा। Other than that we have a shortcut of window R, इसे हम बोलते हैं रन कमांड का shortcut. Then we have a shortcut like alt F four, alter plus function key का फोर्थ बटन जो है, फोर्थ फंक्शन की एफ फोर, उससे हमें काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं shortcut के। सो, ऐसे बहुत सारे इनबिल्ट shortcut है जो विंडो हमें प्रोवाइड करता है। बट आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम हमारे खुद के shortcut कीज़ को क्रिएट करें, कैसे हम हमारे खुद के shortcut बनाएं। सो, ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है एंड बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है, प्लीज़ सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को पुश कर दें ताकि मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे जल्दी मिल सके। And let's get start the video guys. Okay तो गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें चूज़ करना है कि हमें किस एप्लीकेशन का shortcut क्रिएट करना है। तो जस्ट फॉर एग्जांपल मैं यहाँ गूगल क्रोम को चूज़ कर रहा हूँ फर्स्ट। सो सबसे पहले मुझे क्रोम पर क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है, प्रॉपर्टीज़ में जाना है और यहाँ आपको shortcut, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा जिसके ऊपर लिखा होगा shortcut, उस पर क्लिक करें और यहाँ पे लिखा होगा shortcut की, आप यहाँ पे क्लिक करोगे एंड then आपको प्रेस करना है कीबोर्ड पे कोई भी की, कीबोर्ड से आप प्रेस करिए। लाइक मैं यहाँ प्रेस कर रहा हूँ जी और मेरे पास एक shortcut आ रहा है control plus alt plus G. मैं यहाँ पे करूँगा एंड ओके पे क्लिक। सो बेसिकली मेरा shortcut क्रिएट हो चुका है गूगल क्रोम के लिए control plus alt plus G.
So guys हम चेक कर लेते हैं कि हमारी हमारा shortcut प्रॉपरली वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। सो फॉर that हमें यहाँ प्रेस करना होगा कंट्रोल ऑल्ट जी। येस, आपको विजिबल होगा स्क्रीन पे, आपको दिख रहा है कि गूगल क्रोम स्टार्ट हो गया। मैंने क्रोम पे क्लिक भी नहीं किया था और क्रोम ब्राउज़र यहाँ ओपन हो गया। So is the first step through which we can create our shortcut. एक और एग्जांपल देख लेते हैं, लाइक if I want मुझे V L C media player के लिए shortcut क्रिएट करना है। सो मैं क्लिक करूँगा V L C media player पे, राइट क्लिक करूँगा, प्रॉपर्टीज़ में जाऊँगा, यहाँ आपको shortcut में नन दिख रहा है, यहाँ क्लिक करेंगे एंड वी एल सी, तो मैं यहाँ पे वी प्रेस कर रहा हूँ तो मेरे पास आता है कंट्रोल ऑल्ट प्लस वी। मैं यहाँ करूँगा अप्लाई और यहाँ मैं करूँगा ओके। नाउ मैं जब प्रेस करूँगा कंट्रोल ऑल्ट एंड वी तो मेरे पास V L C media open हो रहा है। जस्ट फॉर चेक एक काम करते हैं, मैं यहाँ ऑन स्क्रीन कीबोर्ड ऑन कर देता हूँ। एंड यहाँ मैं प्रेस कर रहा हूँ कंट्रोल ऑल्ट एंड अब मैं प्रेस कर रहा हूँ जी। सो क्रोम ओपन हो रहा है। ये shortcut पहला था। सेकंड हमने क्रिएट किया कंट्रोल ऑल्ट एंड वी। जैसे मैंने control alt V open press किया मेरे कीबोर्ड से, यहाँ पे V L C media open हो गया। So guys this is a way through which आप किसी भी एप्लीकेशन का shortcut क्रिएट कर सकते हैं अपने सिस्टम के लिए। सो गाइस बेसिकली अब हम किसी भी एप्लीकेशन का shortcut खुद के लिए क्रिएट कर सकते हैं। बस इस चीज़ का ध्यान रखना कि आप दो एप्लीकेशन को सेम shortcut की ना दे दें, एल्स आपको यहाँ पे आपको एरर मिल सकती है। सो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो please like, share and subscribe to my channel tech one. And इस वीडियो को अपने दोस्तों से भी शेयर करें ताकि उन्हें भी पता चले कि कैसे आप क्रिएट कर सकते हैं different different types of shortcut keys in your Windows system. Thank you guys for watching this video.